नवरात्रि उपवास के लिए बनाएंगे बहुत ही स्पेशल और एकदम हेल्दी सी namkeen. Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे dry fruits की लच्छे वाली नमकीन। बहुत ही कम समय के अंदर और काफ़ी लंबे समय तक स्टोर रखने वाली इस रेसिपी को अगर थोड़ी भी पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बनाइएगा ज़रूर। काफ़ी हेल्दी रेसिपी है उपवास के लिए। तो बनाना शुरू करते हैं हम अपनी aaj ki special recipe जो है dry fruits की लच्छे वाली नमकीन। इसको बनाने के लिए ये मैंने दो आलूओं को छील के पानी के अंदर डाल दिया था और अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। तो मोटी वाली आप कद्दूकस नहीं लीजिए और आलू को हम रुक रुक के चलाएंगे तो लच्छे बहुत ही अच्छे से बनेंगे, मोटे मोटे लच्छे। और हमको बड़ी साइज़ के लच्छे चाहिए थोड़े, ताकि ये फ्राई करने में भी आसानी रहे और काफ़ी क्रिस्पी बने। तो आलू को आप रुक रुक के चलाएंगे तो ये ऐसे लच्छे बनेंगे। तो सारे लच्छे हमने बना के तैयार कर लिए। अब हम इसको चार पांच बार पानी से अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च है वो बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा। तो हम प्रेस करते जाएंगे और इधर से इधर साफ पानी में डालते जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे से स्टार्च अलग हो जाएगा। और स्टार्च अलग करने से ये काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। तो चार पांच बार हम इसे ऐसे धोएंगे। काफ़ी tasty और हेल्दी नमकीन बनेगी। तो रेसिपी ज़रूर से बनाइएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो हमने आलू को बहुत ही अच्छे से धो लिया चार पांच बार। अभी हम इसको पाँच मिनट के लिए साइड में कर देते हैं और dry fruits को फ्राई करेंगे। तो सब ये मखाने, काजू, बादाम, नारियल पाउडर और ये मैंने खरबूज के बीज और ये मीठे नीम के पत्ते लिए हैं और ये मूंगफली के दाने और पिसी हुई चीनी, सेंधा नमक और ये मैंने थोड़ा सा इसमें नींबू का सत लिया है जिससे खट्टा मीठा नमकीन बनेगा। तो सबसे पहले हम ड्राई रोस्ट करेंगे खरबूज के बीज को। फिर उसी पैन के अंदर हम एक छोटी चम्मच घी रखेंगे और मखाने को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो दो मिनट तक धीमी आंच के ऊपर हमको मखाने को फ्राई करना जिससे ये अच्छे से क्रिस्पी बन जाए। तो दो मिनट तक लगातार चलाते हुए ये बहुत ही अच्छे से बन जाएंगे, देखिए आप। उसके बाद फिर हम गैस को बंद करने के बाद फिर इसी गरम पैन के अंदर इस नारियल पाउडर को भी रोस्ट कर लेंगे। फिर पैन को हम गैस पे रखेंगे, दो छोटी चम्मच घी डालेंगे और ये जो काजू बादाम है हम इनको फ्राई करेंगे अच्छे से। काजू बादाम जब फ्राई हो जाएंगे तो उनको निकाल के उसी घी के अंदर हम मूंगफली के दाने को भी फ्राई कर लेंगे दो मिनट तक। दो मिनट में ये बन के तैयार हो जाएंगे। फिर इनको निकाल लेंगे हम और फिर हम किशमिश को फ्राई करेंगे। तो किशमिश बहुत ही जल्दी से हो जाती है, तो फटाफट से इसको आप निकाल लीजिए। और फिर इसी पैन के अंदर हम ये मीठे नीम के पत्तों को भी फ्राई कर लेंगे। अब आलूओं को हम सारा पानी निकाल लेंगे।
और एक सूती कपड़े के ऊपर डाल के और इसका पानी सुखा लेंगे। ये लच्चों को हमको सुखाना नहीं है, बस खाली पानी को हमको अच्छे से पोंछ के और सुखा लेना है इनको। तो आलू हमारे फ्राई होने के लिए ये लच्छे तैयार हो गए। तो हमने कढ़ाई रख दी है और तेल रख दिया है। तो बड़ी कढ़ाई का उपयोग कीजिए, क्योंकि अगर आप छोटी कढ़ाई रखेंगे तो ये सारा तेल बाहर आ जाएगा। तो सारे लच्छे हमने डाल दिए इसके अंदर और ये एक से डेढ़ मिनट तक हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। जब दो मिनट हो जाएंगे तो ये अपने आप से ऐसे ऊपर आ जाएंगे। फिर हम इसको हम अच्छे से रोटेट कर लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो जाएंगे और काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे ये। और जब ये बन के तैयार हो जाएंगे तो इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। और हमने तेज़ आंच के ऊपर तेल को गरम किया था और अभी मीडियम फ्लेम कर रखा है हमने। तो अच्छे से ये गोल्डन कलर के हो चुके थे, हम इनको निकाल लेते हैं। बन के तैयार हो गए ये लच्छे। अब एक डिब्बा लेंगे ढक्कन वाला और इसके अंदर इन लच्चों को डाल देते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बने, देखिए आप। और इसमें सारे जो हमने रोस्ट करके और फ्राई करके रखे थे वो ड्राई फ्रूट्स मिला देते हैं। फटाफट से बन के तैयार हो जाती है और पंद्रह दिन तक हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इसे। अब इसके अंदर हम आधी चम्मच सेंधा नमक मिलाएंगे और एक चम्मच हम पिसी हुई चीनी डालेंगे और काली मिर्ची डालेंगे आधी चम्मच। बहुत ही चटपटा भी बनेगा। और ये मैंने नींबू का सत लिया है जिसको टाटरी बोलते हैं, वो एक पिंच लिया है, इसको पीस के हम डालेंगे तो खट्टा मीठा नमकीन भी बनेगा हमारा। और सबसे लास्ट में हमने जो ये मीठे नीम को फ्राई करके रखा था उसके छोटे छोटे पीस कर देते हैं और अब ढक्कन लगा के हम इसको ऐसे रोटेट करेंगे तो सारा मसाला और ये सारे सामान अच्छे से मिक्स हो जाएंगे आपस में और जो लच्छे हैं वो भी नहीं टूटेंगे हमारे। तो देखिए आप, मसाला बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो बन के तैयार हो गया हमारा बहुत ही हेल्दी और एकदम टेस्टी सा फरियाली नमकीन। बिल्कुल मार्केट जैसा बना है और एकदम शुद्धता के साथ हमने इसे बनाया और काफ़ी हेल्दी है। तो रेसिपी को ज़रूर से बनाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी, हैप्पी नवरात्रि।